एक अच्छा और सच्चा दोस्त बेहद ज़रूरी होता है ताकि आप अपने मन की हर बात उससे कर सकें। आचार्य चाणक्य बताते हैं कि दोस्ती में कुछ बातें हैं जिनका ध्यान रखना चाहिए, वरना सालों पुरानी यारी भी टूट सकती है। महान बुद्धिजीवी आचार्य चाणक्य ने नीति शास्त्र में जीवन के हर पहलू पर बात की है और उनकी नीतियों को अपनाकर व्यक्ति सुखी जीवन का निर्वहन कर सकता है। चाणक्य को बेहद ही बुद्धिमान रणनीतिकार माना जाता है। आचार्य चाणक्य ने हजारों वर्षों पूर्व एक नीति शास्त्र की भी रचना की थी, जिसमें उन्होंने समाज कल्याण से जुड़ी कई बातों का जिक्र किया है। आचार्य चाणक्य ने अपने नीति शास्त्र में दोस्ती को लेकर कुछ विचार साझा किए हैं। आचार्य चाणक्य बताते हैं कि दोस्ती में कुछ बातें हैं जिनका ध्यान रखना चाहिए, वरना सालों पुरानी यारी भी टूट सकती है। आचार्य चाणक्य ने कहा, लोभ दुखों का कारण होता है क्योंकि लालच में व्यक्ति स्वार्थी हो जाता है। chanakya Niti के अनुसार कुछ ऐसी बातें हैं जो गहरी और पक्की दोस्ती में भी दरार डाल सकती हैं। हजारों वर्षों पूर्व रचित chanakya Niti आज के समय में भी प्रासंगिक मानी जाती है। वह कहते हैं कि दोस्ती के रिश्ते में भी मान सम्मान बेहद ही जरूरी होता है। जब दोस्ती में आदर भाव की कमी आने लगती है तो मित्रता कमजोर पड़ने लगती है। अपने इस कथन में आचार्य चाणक्य ने कई बातें बताई हैं जो गहरी दोस्ती को भी तोड़ कर रख देती हैं। इसलिए दोस्ती के बीच कभी भी इंसान को लालच नहीं आने देना चाहिए। दोस्ती में लालच रिश्ते की नींव को हिला देगा। लालची व्यक्ति स्वार्थी हो जाता है और उसे अपने सिवा दूसरा कोई नजर नहीं आता। दोस्ती की नींव हमेशा विश्वास पर टिकी होती है। जिस रिश्ते में विश्वास नहीं होता वह रिश्ता कमजोर हो जाता है। जब लोग किसी भी रिश्ते में अपनी मर्यादा को भूल जाते हैं तो इस कारण वह रिश्ता टूट जाता है। इसलिए कभी भी अपनी दोस्ती में दरार न आने दें और अपने रिश्तों को आपसी समझ के साथ जीवन पर्यंत तक सुखपूर्वक जारी रखें। दोस्तों, भूल कर भी हमें अपने दोस्ती के रिश्ते में लालच या अविश्वास को नहीं आने देना चाहिए। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइएगा और जल्दी ही मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार।